तो दोस्तों यह जो प्रॉब्लम है फैन का यह सिलिंग फैन टेबल फैन दोनों ही में आता है और इस प्रॉब्लम के वज़े से पंका घूमता नहीं है तो यह प्रॉब्लम दो तीन कारण से होता है पहला तो यह है कि अगर आपका कैपसेटर का पावर खतम हो गया है तो ऐसे घूमेगा लेकिन वह साउंड नहीं आएगा घूमने की कोशिश करेगा फिर रुख जाएगा अगर अगर आप उंगली इन कोई डंडा वरंडा से घूमा देते हो तो घूमते घुमते हम लेकिन ऐसे रुख जाता है तो यह केपसेटर के वज़ेसे हो जाताए्व और दूसरा प्रॉब्लम जो है वह है अगर आपका फैन का कॉयल जो है वाइरिंग जो वाइरिंग किया हुआ होता है बाइंडिंग अगर वहां पे कई एक दो वाइर जल जाता है तो भी ऐचा ही प्रॉब्लम होता है अगर आप उंगली से घुमा देते हो एक चक्कर तो फिर घुमने लग जाता है बढ़ना नहीं करेंगे इसका प्रॉब्लम क्या है और ठीक करके बताएंगा आप लोगों तो बने रहे हैं दोस्तों मेरे चैनल पर केंजे टॉप्टू पर इसका जो प्रॉब्लम है यह घुमने पा रहा है यह जो यह सैब है यहां पे घिस गया है तो गड़्डा बन गया है इसे बदलना है तो हमने यह नया वाला लाया है और यह थोड़ा इससे लंबा रहे लंबा तो मैंने से काट दिया घर पर क्यांकि बरावर वाला नहीं मिलता है बूस का प्रॉब्लम है तो बूस भी है इस यह लगा देंगे कि देखेंगे पहले क्या है तो इसे पहले निकालना होगा निकालते हैं तो बहुत महिनत करने के बाद से अबने लगाया था लेकिन यह जो है टेरा हो गया ठोकते ठोकते देखिया अगर यह आपका थोड़ा भी टेरा होता है तो यह काम नहीं करेगा तो इसे बिल्abadans शिदा होता है उतना ही रखना है आपको बहुत दिड़े दिरे अटको टोक्ना है यह रंदर डालना है यह गीज गया था इसके वज़ेसे नहीं गूम रहा हैं ढमने इसे लाया था यह सIEM सेम नहीं मिलता एया थोड़ा बर भुशित कट लेते हैं अधा काटी लिया इसका कटे खोरा की है मैं नसे उसका ङॉल्धतिनीय क्प्र टेरा यह कर नहीं तो यह दोंग गया सब गुशंच लिखिल के खंड कर दाते हैं और दूसरा यहां पर है तो भी इसको फिर डालेंगे हलका हलका ठोक के बना कर यह भी टेरा हो जाएगा कि तीसे अगर आपके पास यह तकता है या काट इसे से ठोकना धिरे धिरे तक यह टेरा नहों जाए तीसे हमने ठोक ठोक के अंदर घुचा लिया एकदम बड़ाबर पहले वाला जितना था इधर जितना निकला हुआ था इधर जितना निकला हुआ था माप लिया मापने के बाद बड़ाबर करके इसे घुचा दिया तो अब इसका काम हो गया कंप्लीट एकदम सिधा है इसमें खराब हो गया कि नहीं उसे चेंज कर देंगे क्योंकि यह फिर खराब हो जाएगा एक दो दिन के बाद कि इतना लोहे को काट दिया घिस घिस के तो उसमें भी थोड़ा सा खराब यह आया होगा तो यह बूस्ट है वह जो खराब हो गया है तस हो बीचे का आओ कर से निकालने कोशिश करें दो आप्धा सरे पीट को इन के इसका अभी यह फिर गया हैहर से पिके सारे फंड्र की फिर है कॉनक पर्फिसरा सुड्र है अपरे जोर्ट करते कि आर दो जोर्चत कर दो इसका हराद भी कुछ अच्छा नहीं है अंदर से खराब हो गया हमने जो खरीद के लाया था तो यह यह वाला है यह थोड़ा अलग है और यह अलग है इसमें फिट नहीं आएगा तो फिल पर इसे लगा कर कोशिश करते हैं अगर चल जाए तो कोई दिखते हैं इसे छोड़त है तो यहां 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 ऐसे लगा हुआ होता है और को स्टोर करने लिए तो यहां फें थोरा कपरा डाल देंगे तकि और को कि यह वाला कप्रा कि अ कि यह काम चल जाएगा इससे भी कि अ अ कि वेसं कर देना इसे हो जाएगा अ तीसरा भी जोर लेता है लगब हो गया इसका काम दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको थोड़ा से अच्छा लगाया तो लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लिजिए फटा फटा से लगाते हैं ऐसे हो गया फिटिंग कंप्लीट अब इसे चला कर देखते हैं कैसे घूमता है अवा इन बादो लिया बहुती तेज हावा आ रही है इसका स्पीड डेखते है कितना फ्री है काफी पंखा फ्री है और दुस्तों कॉइल जल जाता है डेविट फंगा हो या फिलिंफन का हो तो एक्टिवर्शन कॉइल को यूँं ही बनाया जाता है रिपियर करके तो मैं यहां पे लाट पे यहां पे आप जाके देख सकते हो वीडियो को दोस्तों कि आज के लिए इतना ही कि मिलें गया नेक्स्ट वीडियो में तो सब्सक्राइब करके श्यार लाइक जरू कर देना जैजन्द कि